हलो इस्टुनाइन्स वेलकम टू चानल सबकुष्णों आई आप लोग पढ़ेंगे क्लास एट मैथ का चैप्टर 16 जो की संभावनाओं की संखी की जिसको संभावना या प्राइकता करते हैं चैप्टर का नाम है तो इसमें आप लोग पहले इस चैप्टर का जानेंगे और फिल एक्सर्शाइज 16 एको भी आप लोग पढ़ेंगे अगर आप लोग चैप्टर पढ़ना है चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए और ज्यादा ज्यादा सेर करिए ताकि सभी लोग घर बठें आनलाइन आसानिस पढ़ाई कर सका तो द प्राइक का भी कहते हैं जैसे माल लिजी है कोई स्टूडेंट है वो एक्जाम उसने दे दिया है तो स्टूडेंट एक्जाम देने के बाद आकर कहता है कि हमने इतने नंबर का क्वेस्टन कर लिया है और मेरे पास होने की संभावना 50 परसेंट है या 70 परसेंट है ऐसे तो यही मतलब संभावना हमेशा बराबर रहता है पास होने का और फेल होने का दो ही चीज़ उसमें हो सकता है तो दोनों का संभावना बराबर रहता है संभावना को ही मैथ में संखी की जो संभावनाओं की संखी की मैथ है उसमें प्राइक्ता नाम दिया गया है प्राइक्ता का मतलब समझ जाएंगे संभावना जैसे माली जी है किर्केट माइच में आप लोग देखते हैं कि सिक्का उछाला जाता है जिसको टॉस करना करते हैं तो जो टॉस होता है उसमें हेड और टेल दोश चीज होता है जो जैसे मालेजिए जो सिक्का है सिक्का में एक तरफ हेड होता है दूसरे तरफ टेल होता है तो जब सिक्का उशाला जाता है तो head और tail के आने की संभावना मतलब उपर आने की संभावना समान होती है head भी आ सकता है या tail भी आ सकता है देखिए head को हम लोग हिंदी में चीत भी कहेंगे math में जब आगे question solve करेंगे तो और tail को हम लोग put भी कहेंगे या head को हम लोग sears कहेंगे और इसको tail को पूँच कहेंगे तो यह सब यही नाम हुगा head मतलब sears tail मतलब पूँच या cheat या put यह सारा नाम है कही हुगा head भी cheat भी sirs भी तीनो एक का नाम tail put पूँच एक का नाम तो ऐसे question जब solve आप लोग करेंगे तो यह नाम आएंगे तो देखिए जब भी सिक्का उछाला जाता है तो सिक्का के उपर आने की सिक्के में जो उपर का भाग है उपर आने की प्राइक्ता समान होती है प्राइक्ता मतलब संभावना या तो head आ सकता है या तो tail कोस्चल सॉल्ब करने में head को h से tail को t से दिखाया जाएगा h लिखा होगा तो आप लोग समझ जाएगे head t लिखा होगा तो समझ जाएगे tail तो प्राइक्ता आप लोगों को समझ में आ चुका होगा प्राइक्ता क्या है गरीत में समझावना का कोई प्राइक्ता काते है समझावना मतलब कोई भी काम होता है तो उसमें उसके होने की समझावना बराबर होती है जैसे कोई student exam दिया उसके pass और fail होने की समझावना बराबर है pass भी हो सकता है फेल भी सिक्का उपर उच्छाला गया सिक्का को उपर आने की सिक्का जब उच्छाला जाएगा तो चित और पट या हेड और टेल आने के संभावना बराबर होती है कोई भी आ सकता है इसी तरह से आप लोग देखे होंगे लूडो बहुत सारे लोग खेलते हैं लूडो में एक चोकोर टाइब का एक पासा होता है इस टाइब का पासा उसको करते हैं ये भी आप लोग याद रखेंगे आगे कोस्चन में आएगा पासा लूडो में पासा फेका जाता है पासा प पांच, शह, या तो यह संख्या है, लिखी होती है, नहीं तो इस तरह से बने होते हैं, एक, दो, तीन के लिए ऐसे, चार के लिए, ऐसे, पांच के लिए, और फिर, शह के लिए ऐसे बना होता है, तो देखिए, एक से छह तक की संख्या है, पांच के फलक पर, एक पांट को फलक काते हैं, तो फलक पर यह संख्या हैं, लिखी होती है, एक से छह तक, तो जब पांच को उच्छाला जाता है, फेका जाता है, तो पांच में एक से छह तक की संख्याओं के उपर आने के आप लोगों से तो मालीजी यह एक पर सेकते हैं हम गवेसेखते चफिश्य दंते हैं हम कर गवेसेखिश्येटी 7 बार 7 अगर उच्छाला गया Опर पाजीज यह एक होता है 2 तीन चार पांच 6 संख्यां हम उसपर लिखी होती है तो जब 7 बार पाशा उछाला गया हम बता रहा है इसमें कि 1 आया है 2 बार 2 आया है 1 बार 3 आया है 1 बार 4 आया 1 बार 5 आया है 1 बार आप लोग जानते हैं पाशा जब पहेकेंगे उपर तो हर बार 1 से 6 तक की संख्यां आने के संभाना बराबर है तो हम question पूछते हैं, अगर 7 बार हमने फेका, 7 बार, 1 आया 2 बार, 2 आया 1 बार, 3 आया 1 बार, 4 आया 1 बार, 5 आया 1 बार, तो 6 कितने बार आयागा, तो कैसे बताएंगे 7 बार हमने फेका, ये आया 2 बार, और 1 3, 1 4, 1 5, 1 6 मतलब 6 बार इतने इतने आये तो ये 6 कितने बार आयेगा 7 बार हमने फेका है तो मतलब ये कही बार आयेगा तो इस तरह से question आप लोग अभी जब solve करेंगे तो सारी बातां clear होंगी तो अभी तक ये संभाना में आप लोगों को याद क्या रखना है head tail, head का नाम cheat और sis होता, tail का नाम put और पूछ होता है पासा, इस पर 1 से 6 तक की संभाय लिखी होती है head और tail को h और t से दिखाया जागा capital वाला, अब हम लो exercise 16 का ये देखते हैं तो एकिए 16 a का question number first दिया है x1 का कई बार उछाल कर उसके सीर्ष, चीत, तथा पूछ, पट, आने के संखेया निम्नांके सारडी में लिखी गई है अपनी अभ्यास पुस्तिका में, सारडी में रिक्त अस्थानों की पूर्थ कीजिए देखिए, सीर्ष और पूछ दिया है सीर्ष का मतलब head पूछ का मतलब, tail हमने अभी बताया आप लोगों को तो उसमें क्या किया है, देखिए सीर्ष का के उछालों की संखेया चीता आने की संखेया, पटा आने की संखेया मतलब क्या का रहा है सीर्ष का को बहुत ज्यादे बार उच्छाला गया है इधर सिक्का माली जी ये 20 बार जब उच्छाला गया तो चीता आया कितने बार 12 बार तो पट कितने बार आयागा आप लोग समझ सकते हैं 20 में से जब 12 चीता आया 12 बार तो पट कितने बार आया होगा 8 बार पट 8 बार आया बिस बार जब उच्छाला गया, चीत आया 12 बार, तो पट आया 8 बार इसी तरह देखिए, सिक्का को जब उच्छाला गया 30 बार, तो 17 बार आया पट तो आप लोग समझ सकते हैं कितने बार? 13 बार आया चीत 30 बार में से जब 17 बार पट आया, तो 13 बार ये आयागा बार उच्छाला गया, ये नहीं दिया, दिया क्या, चीता आया कितने बार? 22 बार और पट आया कितने बार? 18 बार, तो सिक्का कितने बार उच्छाला गया होगा, बताइए जब चीता आने के संख्या 22 पट आने के संख्या 18 है तो उच्छाला कितने बार गया एक बार 22 आया एक बार 18 मतलब 22 और 18 को जोड़ेंगे तो हो गया 40 मतलब जब सिक्का 40 बार उच्छाला गया होगा तभी तो 22 बार चिताया और 18 बार पटाया अब देखिए यहां भी वही है 32 बार चिताया और 28 बार पट आया तो उच्छाला कितने बार गया तो 32 और 28 जोड़ेंगे तो 60 बार शिक्का जब 60 बार उच्छाला गया तभी 32 बार ये आया और 23 बार ये आया इसी परकार देखिए ये तो हमने ये ले लिया अंक में अंक गड़ित में हमने लिया प्राकिर्तिक संखेया जो दिये हुए थे इसमें हमने ले लिया था यहां देखिए अलजेबरिक वाले संखेया दिये हुए है N और M मतलब सिक्का के उचालों कि संखेया N है तो आया कितने बार है? चिता आया है M बार तो पट कितने बार आयागा? ध्यान देंगे देखिए जैसे मानली जी है सिक्का जब 20 बार उच्छाला गया था 20 बार तो चिताया था 12 बार तो हमने ये कैसे निकाला इस 20 में से हमने 12 को क्या किया था घटाया था तब ये निकला था कितना 8 ध्यान से आप लोग समझेंगे 20 बार जब सिक्का उच्छाला गया चिताया बार बार तो हमने 20 में से कुल में से 20 बार कुल 20 बार उच्छाला गया कुल में से हमने एक को घटाया तो हमको दूसरा मिल गया इसी तरह कुल में से हम लोग एक घटाएंगे तो दूसरा मिलेगा तो इस तरह से ये फर्स्ट कोस्चन कम्पलीट हुआ सिक्स्टीन ये का अब हम लोग सेकेंड कोस्चन देखते हैं तो देखिए यहाँ पर कोस्चन नमबर सेकेंड दिया एक पासे को कई बार फेक कर उसके उपर आने वाली संख्या है निम्नांकी सारडी में लिखी गई है अपनी अभ्यास पूस्तिका में सारडी में रिकता स्थानों की पुरूत की लिए वाले संख्या है एक से च्छै तक के जो संख्या है ये इनके आने की संख्या दी गई है मतलब देखिए क्या करना है खाली जगा भरना है पासा जब फेका गया पंदरह बार तो पासे में एक आया, दो बार, दो आया, तीन बार, तीन आया, चार बार, चार आया, एक बार, पांच आया, एक बार, तो छै कितने बार आया, ये पूछ रहा, तो देखिए, पंदरा बार फेका गया, तो देख लेते हैं, कितना आया, देखिए, दो, तीन, पांच, चार, नौ, एक, दो से एक ग्यारह मतलब यह कितने बार आया ग्यारह हुआ पंदरह यहां है मतलब पंदरह में से ग्यारह को जब घटा देंगे तो चार यहां चार भर लेंगे इसी तरह से देखिए तीस भर पंचा जब फेका गया तो 4, 3, 3, 5, 12, 6, 18, 18, 18 और 4, 22 तो यहां पर आप लोग भरेंगे 8 मतलब 8 भर यह आया होगा फिर देखिए 45 तो 7, 8, 15, 15, 15, 8, 23, 23 और 10, 43 और 45 भर फेका गया 33 हुआ तो यहां कितना भरेंगे 12 बार यह आया होगा फिर देखिए 60 बार जब 5 फेका गया तो यह काया 8 बार यह आया इतने बार तो क्या करेंगे 8 और 9 जोड़ेंगे तो 17, 17 और 10, 27, 27 और 11, 28, 29 और 12 फिर देखिए 90 बार 5 फेका गया 13, 17 जोड़ेंगे 30, 30 और 12, 42, 42 और 14, 56, 56 और 18, 74 और 90 बार फेका गया तो 16 बार यह आया अब देखिए इधर का हमने पूरा भर लिया है यहां के लिए दिया आप कुल 55 फेके जाने की संखिया में बरना है तो सब को जोड़ लेंगे जीतना आएगा वो बरनेंगे 22 और 18 जोड़ेंगे तो 40, 40 और 25 65, 65 और 20 85, 85 और 16 101 और 19 120 बार 5 फेका गया तो देखिए यह प्राइकता बहुत ही easy chapter है तो इसको आप लोग ध्यान से समझेंगे अब हम लोग question number 3 देखते है तो देखिए यहां पर 3rd और 4 दोनों question दिये हुआ है इस अभ्यास में 16 A में कुल 4 question दिये हुआ है तो यह 16 का A आज पूरा complete होगा तो 3rd number question दिया एक समांगी पासे के 49 बार फेकने पर प्रतेएक फलक के उपर आने की संभावनाओं को समान मान लेने पर ग्याद कीजिए कि अंक 1,2,3,4,5,6 में से प्रतेएक कितने बार आएगा कारा कि एक समांगी पासे को 48 बार फेका गया है तो 1 से 6 तक की संभी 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 स सभी संख्या है आठाठ बार आएंगे बराबर बार आएंगे तो हम लोग लिखेंगे सभी संख्याओं के उपर आने की पराइक्ता या संभावना बराबर क्या होगा 48 बार फेका गया और कुल संख्याओं 6 है 6 में बाटना है 48 को भाग करेंगे 8 बार में मतलब सभी संख्याओं कितने कितने बार आएंगे 8 बार यही अंसर हो जागा जब सभी संख्याओं बराबर बार आएंगे उपर तो मतलब 8 बार सभी आएंगे तभी 8 शकार तालिस हो जागा अब देखिए question number 4 इस exercise का last question है एक समांगी पांसे को 54 बार फेकने पर या पाया गया कि सम अंकों के उपर आने की संख्या 25 है तो ग्याद किजिए कि 20 सम अंकों के उपर आने की कुल संख्या कितनी होगी देखिए 24 बार फेका गया तो उसे में से सम संख्या आये हैं 25 बार तो 20 सम कितने बार आएंगे तो क्या करेंगे 24 में 20 को गटा लेंगे तो लिखते हैं विशम अंकों के उपर आने की संभावना या प्राइकता बराबर तो 54 बार फेका गया 54 में से सम संख्या आये हैं 25 बार तो हमको विशम निकालना चववन में 25 बार जब सम आया तो विशम या थ निकल जागा 25 को इसमें से घटाएंगे तो 29 बार विशम संख्या आया उन्तीस बार आएंगी यह answer हो जागा तो इस तरह से यह exercise 16 का यह पुरा complete हुआ अगले part में आप लो 16 का B और उसका introduction देखेंगे